हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका अपने YouTube channel high education zone में। मैं हूं राज दोस्तों। जैसे कि दोस्तों हरियाणा सामान्य ज्ञान की हमारी सीरीज चल रही थी और 96 पार्ट यानी दोस्तों 10,000 से लेके 15,000 क्वेश्चन तक लगभग हमने अपडेट कर दी है। वो पार्ट दोस्तों मौजूद है प्लेलिस्ट में, वहां से आप जाके देख सकते हो और जल्द आपको PDF भी दोस्तों प्रोवाइड करवा दी जाएगी। और जैसे कि दोस्तों जो जिस टाइप की भी एड आ रही थी हमारी वीडियो में, उसके लिए दोस्तों हमने यूट्यूब को मेल कर दी है, तो शायद आगे से ऐसी एड ना आए, ठीक है। और आपने हमारे चैनल को दोस्तों अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो जरूर कर लें ताकि लेटेस्ट वीडियो की अपडेट आप तक पहुंचती रहे। तो बिना टाइम बर्बाद किए दोस्तों शुरू कर लेते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन से। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक लाइक जरूर कर दें। फर्स्ट क्वेश्चन की हम बात कर लेते हैं, राज्य फिल्म व टेलीविजन संस्थान कहाँ है? दोस्तों बात की गई है टेलीविजन संस्थान व फिल्म की, एक टाइप से तो अनटच क्वेश्चन इसको हम कह सकते हैं। तो राइट ऑप्शन दोस्तों इसका रहेगा ऑप्शन हमारा बी, रोहतक के अंदर दोस्तों राज्य फिल्म व टेलीविजन संस्थान जो है वो स्थित है। बढ़ लेते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सिखों का शहर किसे कहते हैं? जहां दोस्तों सिख समुदाय के लोग सबसे ज्यादा रहते हैं, तो ये ऐसे भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है और ऐसे भी पूछा जा सकता है कि सिखों का शहर किसे कहते हैं। तो दोस्तों इसका राइट ऑप्शन जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन हमारा सी, सॉरी डी दोस्तों, सिरसा। सिरसा को सिखों का शहर जो है कहा जाता है। सिरसा का दोस्तों प्राचीन नाम जो था वो सिरसुती था और कुछ स्थानों पर दोस्तों, दोस्तों सिरसिका यानी सिरसुती और सिरसिका दोनों ही नाम इसके दोस्तों लिए जाते हैं। पाणिनि के दोस्तों अष्टाध्यायी में सिरसिका नगर का ही वर्णन दोस्तों किया गया है। और कुछ लोग दोस्तों ऐसे भी कहते हैं, कुछ जो मान्यता के आधार पर जो हमारे तेरह सौ सत्तावन के अंदर जो राजा सारस थे, इन्होंने जो है इस नगर को बसाया था, तो उनके नाम पर ही दोस्तों ये जो है इनका नाम सारस जो है वो कहलाया जाता था, प्राचीन काल की हम बात करें। और दोस्तों सरस्वती नगर भी इसी को कहा जाता है। सिरसा के अंदर दोस्तों अच्छे क्वेश्चन बनते हैं, एरिया के क्षेत्रफल में सबसे बड़ा हो जाता है। एलनाबाद और मंडी डबवाली रानिया, ये दोस्तों हमारे सिरसा के कुछ उपमंडल से रिलेटेड भी हो सकता है क्वेश्चन पूछ लिया जाए, ठीक है। और इसके अलावा दोस्तों हमारा जो सिरसा है वो एक टाइप से जो हमारी जो पाक पाकिस्तान है उसके हरियाणा की अगर पूरी बात करें तो नजदीकी सीमा बनाता है। ये क्वेश्चन भी दोस्तों इसके अंदर हमने अपडेट किया है। इसके अलावा दोस्तों चोरमार सईदा गुरुद्वारा है यहाँ पे, ठीक है। और तारा बाबा की कुटिया है वो भी दोस्तों काफी फेमस है, जहां पर इकहत्तर फुट ऊंचा एक शिवालय दोस्तों बनाया गया है, तो वहां से भी हो सकता है दोस्तों क्वेश्चन पूछ लिया जाए। बढ़ लेते हैं दोस्तों हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिबर्टी कंपनी को किस देश के साथ भाग लेने वाली 2005 में प्रथम कंपनी बन गई थी? 2005 के अंदर दोस्तों ये भाग लिया था इसने, तो हरियाणा की नहीं पूरे भारत वर्ष की ये प्रथम कंपनी बन गई थी, जो लिबर्टी शूज कंपनी है जो हमारी करनाल के अंदर है। तो दोस्तों इसका राइट ऑप्शन जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन हमारा बी। न्यूयॉर्क देश के साथ इन जो लिबर्टी शूज कंपनी है इसने सबसे पहले जो है इस देश के साथ भाग लिया था। तो दोस्तों राइट ऑप्शन बी रहेगा। और दोस्तों कंपनियों के क्षेत्र में बात करें तो ये लिबर्टी शूज कंपनी है जो पूरे भारतवर्ष के, भारतवर्ष की बात करें तो 2005 के अंदर जो है ये प्रथम कंपनी बन गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, हरियाणा में ज्ञानी चोर की गुफा कहाँ है? बात की गई दोस्तों ज्ञानी चोर की गुफा की, तो दोस्तों इसका राइट ऑप्शन जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन हमारा डी, महम के अंदर दोस्तों ज्ञानी चोर की गुफा भी दोस्तों इसी को कहते हैं और दोस्तों महम की बावड़ी भी दोस्तों इसी का नाम लिया जाता है। तो दोनों के दोनों क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पे हमारे सेम हो जाते हैं, ज्ञानी चोर की गुफा या महम की बावड़ी, और सिंपल ज्ञानी चोर की गुफा भी दोस्तों पूछी जा सकती है। बढ़ लेते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, जीरो एनर्जी हाउस सौर ऊर्जा पर आधारित कहां शुरू किया गया? जीरो एनर्जी हाउस की बात की गई दोस्तों जो सौर ऊर्जा पर आधारित है ये कहां पर शुरू किया गया, ये क्वेश्चन इसमें पूछा गया है। तो इसका दोस्तों राइट ऑप्शन जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन हमारा सी, सिरसा के अंदर दोस्तों जो है ये शुरू किया गया था। दोस्तों सिरसा के क्वेश्चन जो है आज जो एग्जाम में पूछे गए हैं इंस्ट्रक्टर के एग्जाम में, वो हमने जो है अपडेट किए हैं। बढ़ लेते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा का विक्टोरिया हॉल कहां स्थापित है? विक्टोरिया हॉल की दोस्तों यहां पे बात की गई है। तो दोस्तों इसका राइट ऑप्शन जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन हमारा सी, करनाल के अंदर जो है ये विक्टोरिया हॉल जो है वो स्थित है। और दोस्तों करनाल के हमारे फेमस मंडल उपमंडल असंध इंद्री गरोंडा तरावड़ी ये नीलोखेड़ा नीलोखेड़ी दोस्तों ये हमारे जो है एक टाइप से करनाल के अंदर स्थित है। और जो ये गांधी मेमोरियल, इसको दोस्तों एक टाइप से विक्टोरिया हॉल है, इसको गांधी मेमोरियल हॉल के नाम से भी दोस्तों जाना जाता है। और स्वतंत्रता के बाद दोस्तों महात्मा गांधी के नाम पर जो है इसका नाम रखा गया था। तो अच्छे क्वेश्चन यहाँ से उठाए जाते हैं। दोस्तों हमारा जो सेंट जेम्स चर्च टावर है, एक ऐतिहासिक चर्च टावर जो है वो माना जाता है। तो वहां से भी क्वेश्चन जो है इंस्ट्रक्टर के एग्जाम के अंदर रिपीट किए गए थे। और इस टावर की दोस्तों निर्माण करें तो 1806 के अंदर जो जेम्स चर्च टावर है उसका निर्माण किया गया था। एक दोस्तों अटल पार्क भी है यहाँ पे, बहुत ज्यादा फेमस है, तो वहां से भी दोस्तों जो है करंट अफेयर का क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अदिति का मंदिर भी दोस्तों एक करनाल का फेमस है, अच्छा क्वेश्चन बनता है वहां से भी। और इसके अलावा दोस्तों वनस्पति घी है, चीनी है, जूता है, यहाँ के छोटे छोटे जो है उद्योग जो है बनाए गए हैं। और सारे के सारे अनुसंधान संस्थान की बात करें या निदेशालय की बात करें, जैसे हमारा हो जाता है राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान और हमारा गेहूं शोध निदेशालय, और दोस्तों हमारा एक जो है सोयल से जुड़ा हुआ भी इंस्टीट्यूट है यहाँ पे, केंद्रीय मृदा लवणता अनुसंधान जिसको बोलते हैं। तो ये भी क्वेश्चन दोस्तों बार बार एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। तो बढ़ लेते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, गोपाल कांडा किस पार्टी से संबंधित है? करंट अफेयर का क्वेश्चन दोस्तों, क्योंकि गोपाल कांडा जो है बहुत चर्चाओं में रहे थे जब हाल ही में जो हमारे चुनाव हुए थे उनके अंदर, ठीक है। तो यहाँ से उनकी जो है हमारी पार्टी से रिलेटेड हो सकता है क्वेश्चन दे दिया जाए एग्जाम में। वैसे हम करंट अफेयर की वीडियो अलग से बनाएंगे दोस्तों। हलोपा, हलोपा जो है पार्टी उनकी बनती है वैसे तो, ठीक है। तो इसका दोस्तों राइट ऑप्शन जो रहेगा वो ए रहेगा हमारा, ठीक है, हरियाणा लोकहित पार्टी। गोपाल कांडा जो है हरियाणा लोकहित पार्टी से संबंधित है। बढ़ लेते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा एशिया रोगन, एशियन रोगन उद्योग कहाँ है? बात की दोस्तों रोगन उद्योग की, एशियन रोगन उद्योग। तो दोस्तों इसका राइट ऑप्शन जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन हमारा ए, रोहतक के अंदर जो है एशियन वो जो उद्योग है वो स्थित है। और रोहतक की बात करें तो दोस्तों हमारा ये महम के अंदर हो जाता है, ठीक है। बात कर लेंगे हमें इसकी महम की। महम भी दोस्तों, महम से भी, महम की बावड़ी से भी क्वेश्चन उठाए जाते हैं एग्जाम में। तो राइट ऑप्शन दोस्तों ये रहेगा, रोहतक के अंदर जो है एशियन रोग जो है हमारा रोगन उद्योग जो है वो स्थित है। सिंपल सा क्वेश्चन है और उलझा के कई बार जो है एग्जाम में दे दिया जाता है। आकाशवाणी के अंदर दोस्तों जो आठ मई उन्नीस सौ छिहत्तर हरियाणा का जो एक टाइप से संस्कृति व विकास संबंधी कार्यक्रम यहाँ से प्रसारित किए जाते हैं। तो ये क्वेश्चन भी दोस्तों बार बार पूछा गया एग्जाम में। महम की बावड़ी दोस्तों हमारी जो एक बावड़ी पुरानी गुफा है, महम की शान के नाम से भी दोस्तों इसको जाना जाता है। और सुद्धो कलाल के द्वारा जो दोस्तों शाहजहां के काल में सोलह सौ छप्पन ईस्वी में ये बनवाई गई थी। तो दोस्तों यहाँ से भी इसके बनवाई यानी निर्माणकर्ता से रिलेटेड जो है क्वेश्चन हो सकता है एग्जाम में दे दी जाए। मातूराम दोस्तों एक टाइप से यहाँ के एक सांगी गांव है वहां से संबंधित है। एक आर्य समाज के साथ ये काफी टाइम तक जुड़े रहे। रणदीप, रणबीर सिंह हुड्डा भी दोस्तों यहीं से जुड़े हुए हैं। तो हमारे रोहतक से भी काफी अच्छे क्वेश्चन बन जाते हैं। खड़ियल किसका प्राचीन नाम था? खड़ियल की दोस्तों बात की गई है। तो दोस्तों इसका राइट ऑप्शन जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन हमारा डी, एलनाबाद को दोस्तों प्राचीन काल की हम बात करें तो खड़ियल नाम से जाना जाता था, ठीक है। तो एलनाबाद के अगर प्राचीन इतिहास अठारह सौ तिरसठ के इतिहास को अगर उठाएं तो वहां जो एक टाइप से एक, एक टाइम ऐसा था कि घग्गर नदी की बाढ़ आ गई थी और पूरा एलनाबाद जो है वो एक टाइप से उसी में जो है लुप्त हो गया था, एकदम पूरा जो है जो एक, पूरे के अंदर इसके अंदर दोस्तों बाढ़ आ गई थी। और एलनाबाद जो नाम लिया गया है ये दोस्तों एक किसी की पत्नी का नाम था एलना, और उसी के नाम से दोस्तों ये बसाया गया है, ठीक है, एलनाबाद। और यहाँ पे दोस्तों कपास है, चना है, गेहूं है, धान की ये प्रसिद्ध छोटी छोटी मंडियां लगती है जो काफी फेमस है हमारे एलनाबाद की। बढ़ लेते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है करण झील का निर्माण कब करवाया गया? बात की गई दोस्तों करण झील के निर्माण की, तो इसका दोस्तों राइट ऑप्शन जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन हमारा ए, 1972 के अंदर दोस्तों करण झील का जो निर्माण है वो करवाया गया था। करण झील है कहां दोस्तों कमेंट बॉक्स में आप बता सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, स्थल बोर मठ का संप्रदाय किस, आ, किस संप्रदाय से संबंधित है? तो स्थल बोहर मठ दोस्तों इससे रिलेटेड क्वेश्चन ज्यादा बार पूछे जाते हैं और इसका दोस्तों राइट ऑप्शन जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन हमारा सी, नाथ संप्रदाय से दोस्तों ये जुड़ा हुआ है स्थल बोहर मठ, ठीक है। और इसका दोस्तों पुनर्निर्माण मस्तनाथ के और निर्माण दोस्तों चौरंगीनाथ के द्वारा जो है करवाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजेंद्र प्रसाद के सपनों का शहर किसे कहते हैं? तो सिंपल क्वेश्चन है, जल्दी से सोल्व करके आगे बढ़ लेते हैं। राइट ऑप्शन दोस्तों बी रहेगा, फरीदाबाद को राजेंद्र प्रसाद के जो है सपनों का शहर कहा जाता है। दोस्तों राजेंद्र प्रसाद पहले राष्ट्रपति थे, उपराष्ट्रपति थे, प्रधानमंत्री थे, राज्यपाल थे, कौन थे वो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइए। राजेंद्र प्रसाद जो है प्रथम कौन थे? बढ़ लेते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, आलू प्रौद्योगिकी केंद्र कहाँ है? बात की गई दोस्तों आलू प्रौद्योगिकी केंद्र की। इसका दोस्तों राइट ऑप्शन जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन हमारा सी, नीलोखेड़ी के अंदर दोस्तों आलू प्रौद्योगिकी केंद्र जो है वो स्थित है। ये भी दोस्तों हो सकता है दोस्तों एक टाइप से डिटेल से क्वेश्चन पूछ लिया जाए, ठीक है, हमारा नीलोखेड़ी से जुड़ा हुआ। और दोस्तों राइट ऑप्शन सी हो जाएगा। और इसकी दोस्तों हम फरीदाबाद की अगर बात करें तो फरीदाबाद के जो क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं एग्जाम में, वो हमारा अरावली का गोल्फ मैदान पूछा गया था इंस्ट्रक्टर के एग्जाम में, ठीक है, अरावली का गोल्फ मैदान। तो हो सकता है हमारे जो नेक्स्ट एग्जाम के अंदर सूरजकुंड से रिलेटेड जो राजा सूरजमल के द्वारा बनाया गया था, बड़खल झील से रिलेटेड जिसपे छह मीटर चौड़ा बांध भी बना हुआ है मृदा अपवर्दन को रोकने के लिए जो बनाया गया था। इसके अलावा दोस्तों बाबा फरीद टॉम्ब से जुड़ा हुआ क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो ये एक टाइप से बाबा फरीद टॉम्ब ये तीर्थ स्थल भी एक माना जाता है। दोज झील से रिलेटेड दोस्तों क्वेश्चन उठाया जा सकता है एग्जाम में। तो फरीदाबाद से भी अच्छे क्वेश्चन बनते हैं। और इसके अलावा दोस्तों जो जहांगीर के कोषाधिकारी माना जाता है शेख फरीद को, जिन्होंने 1607 के अंदर जो है फरीदाबाद को बसाया था, ठीक है। तो हम ज्यादा डिटेल से करेंगे तो दोस्तों वीडियो जो है बहुत बहुत ज्यादा लंबी हो जाएगी, हम थोड़ा सा जल्दी सी है इसको सोल्व कर लेते हैं। हरियाणा में मदीना मस्जिद कहाँ है? औरंगजेब द्वारा जिसको बनवाया गया था। मदीना मस्जिद की दोस्तों बात की गई है, तो इसका दोस्तों राइट ऑप्शन जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन हमारा डी, रोहतक के अंदर जो है हमारी मदीना मस्जिद स्थित है। तो राइट ऑप्शन दोस्तों इसका हमारा डी रहेगा, रोहतक के अंदर। औरंगजेब के द्वारा दोस्तों इसको बनाई गई थी और ये एक ऐसी मस्जिद है जिसको ये पहले मंदिर पहले मंदिर बनाया गया, फिर मंदिर को तुड़वा के दोस्तों औरंगजेब के द्वारा मस्जिद बना दी गई, फिर दोस्तों इसको दोबारा मंदिर का रूप दे दिया गया था। और जो हमारी दीनी मस्जिद है दोस्तों वो भी इसके बिल्कुल पास में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गौतम ऋषि आश्रम कहाँ स्थित है? गौतम ऋषि आश्रम दोस्तों आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, इसका जो है आंसर मैं नहीं बता रहा, ठीक है, क्योंकि ये क्वेश्चन मैंने शायद पिछली वीडियो के अंदर कवर कर दिया है। महेंद्रगढ़ में है, करनाल में है, अंबाला में है, भिवानी में है, ठीक है दोस्तों। आपको बताना है गौतम ऋषि आश्रम कहाँ स्थित है, ठीक है। जो भी सही बताएगा उसी का केवल आंसर जो है प्रिंट किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा की ऐतिहासिक नगरी किसे कहते हैं? ऐतिहासिक नगरी की दोस्तों यहाँ पे बात की गई है, तो राइट ऑप्शन जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन हमारा ए, सिरसा को दोस्तों हरियाणा की सॉरी ऐतिहासिक नहीं साहित्यिक नगरी जो है कहा जाता है। तो राइट ऑप्शन हमारा ए रहेगा, हरियाणा की साहित्यिक नगरी जो है वो सिरसा को कहा जाता है। बढ़ लेते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हरियाणा का मुगल द्वीप किसे कहते हैं? तो मुगलों द्वीप या मुगल का द्वीप दोस्तों किसे कहते हैं, ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो इसमें राइट ऑप्शन जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन हमारा डी दोस्तों, थानेसर को जो है हरियाणा का मुगल द्वीप कहा जाता है। तो राइट ऑप्शन दोस्तों इसका हमारा हो जाएगा डी। बढ़ लेते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा का कौन सा जिला पाक के साथ नजदीकी सीमा बनाता है? तो ये सिंपल क्वेश्चन हम पहले भी करके आ चुके हैं। तो राइट ऑप्शन डी रहेगा, सिरसा जो है वो पाक के साथ नजदीकी सीमा बनाता है पूरे हरियाणा के अगर हम बात करें तो। बढ़ लेते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, होला मोहल्ला का प्रसिद्ध मेले का आयोजन कहाँ होता है? होला मोहल्ला की दोस्तों यहाँ पे बात की गई है, तो इसका दोस्तों राइट ऑप्शन जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन हमारा डी, लाखन माजरा के अंदर दोस्तों होला मोहल्ला का प्रसिद्ध मेला जो है वो लगाया जाता है, यहाँ पर इसका आयोजन स्थल जो है माना जाता है। तो राइट ऑप्शन डी रहेगा लाखन माजरा। लाखन माजरा गुरुद्वारा भी दोस्तों हमारा रोहतक के अंदर हो जाता है, जहां से गुरु तेग बहादुर का संबंध जुड़ा हुआ है। और इसके अलावा दोस्तों जो वहां पर दिल्ली शहीदी देने के जा रहे थे तो वहां से भी क्वेश्चन हो सकता है उठा लिया जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसके लिए कहा गया यह एक मुस्लिम वास्तुकला की सुंदर कृतियों में से एक है? किसके लिए ये शब्द जो है कहे गए हैं? और दोस्तों हमारे अगर हम पानीपत की बात करें तो पानीपत और यमुनानगर और अंबाला ये डिस्ट्रिक्ट ऐसे रहे हैं दोस्तों, यहाँ से क्वेश्चन ज्यादा बार जो है एग्जाम में उठाए गए हैं। तो इसका दोस्तों राइट ऑप्शन जो रहेगा वो बी रहेगा, काबुली बाग। और दोस्तों काबुली बाग से रिलेटेड भी हो सकता है क्वेश्चन बार बार पूछ लिया जाए। तो काबुली बाग को दोस्तों पानीपत का जो प्रथम युद्ध था बाबर जो एक टाइप से उसकी हमारे पानीपत की जो प्रथम लड़ाई हुई थी इब्राहिम लोदी पर विजय के यादगार में दोस्तों ये बनाया गया था। और इसके अलावा दोस्तों काला आम यहाँ से जुड़ा हुआ है। काला आम का नाम ही दोस्तों वहीं से जुड़ा हुआ है क्योंकि वहाँ आम की बहुत अधिकता थी और इतना खून खराबा हुआ कि जो आम के वृक्ष थे वो काले पड़ गए थे, इसलिए दोस्तों उसका काला आम के नाम से जाना जाता है। सलारगंज गेट दोस्तों बहुत प्रसिद्ध है, जिसका एक टाइप से त्रिपोलिया दरवाजा है। त्रिपोलिया दरवाजा एक टाइप से इसका प्राचीन नाम जो है वो लिया जाता है। बू अली शाह कलंदर दोस्तों यहाँ है, अल्ताफ हुसैन हाली दोस्तों उर्दू, फारसी, अरबी, अंग्रेजी इन सभी के जो है एक टाइप से अच्छे ज्ञाता उनको जाना जाता है। और इसके अलावा दोस्तों अल्ताफ हुसैन हाली के से रिलेटेड पुरस्कार भी दिए जाते हैं, तो वो भी हो सकता है एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाए। और काबुली बाग मस्जिद भी दोस्तों हमारी पानीपत के अंदर हो जाती है। इसके अलावा दोस्तों जामा मस्जिद है, एक छोटी सी मस्जिद है, वो भी दोस्तों हमारी पानीपत से ही जुड़ी हो जाती है, क्योंकि दोस्तों जाना, जामा मस्जिद और भी कई जगह है, लेकिन यहाँ भी एक छोटी मस्जिद बनाई गई है। और दोस्तों हैंडलूमों का शहर जिसको कहा गया है, तो बहुत सारे क्वेश्चन हमारे पानीपत से जुड़ जाते हैं। भादो कृष्ण पक्ष अष्टमी को कौन सा मेला लगता है? इसका दोस्तों राइट ऑप्शन जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन हमारा ए, जन्माष्टमी का मेला जो है दोस्तों वो भादो कृष्ण पक्ष की अष्टमी को लगता है। बढ़ लेते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, प्राचीन चक्रा स्वामी की मूर्ति कहां स्थित थी? चक्रा स्वामी की मूर्ति की दोस्तों बात की गई है। इसका दोस्तों राइट ऑप्शन जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन हमारा सी, थानेसर के अंदर दोस्तों प्राचीन चक्रा स्वामी की मूर्ति जो है वो स्थित है। और दोस्त, दोस्तों हमारा थानेसर जुड़ा हो गया हमारा कुरुक्षेत्र से, और कुरुक्षेत्र से रिलेटेड भी दोस्तों कई एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ज्योति सरोवर, ब्रह्म सरोवर, गीता भवन और दोस्तों कालेश्वर तीर्थ, बिरला मंदिर की बात करें तो बहुत प्राचीन मंदिर जिसको माना जाता है, जुगल किशोर के द्वारा 1955 के अंदर निर्माण करवाया गया था जो हमारा बिरला मंदिर है। सर्वेश्वर मंदिर दोस्तों, मार्कंडेय देवी मंदिर है एक यहाँ पे, शेख चिल्ली का मकबरा दोस्तों जिसको हरियाणा के ताजमहल के नाम से भी जाना जाता है, तो वो भी क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है।
और इसके अलावा दोस्तों बाणगंगा, प्राची तीर्थ, ये भी हमारे कुरुक्षेत्र से ही जुड़े हुए हैं। यहाँ दोस्तों उपमंडल और मंडल की बात करें तो हमारा लाडवा हो जाता है, शाहबाद हो जाता है, ये दोस्तों हमारे यहाँ से जुड़े हुए हैं। बढ़ लेते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हांसी का किला किस सदी से है? हांसी के किले की दोस्तों हम बात करें तो राइट ऑप्शन दोस्तों सी रहेगा, बारहवीं शताब्दी से है हमारा हांसी का किला। हांसी को दोस्तों जॉर्ज थॉमस ने आ, कुछ टाइम तक राजधानी भी बनाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, हरियाणा के हिंदू मंदिरों में से सबसे प्राचीन मंदिर दोस्तों बात की गई है। तो प्राचीन मंदिर की दोस्तों हम बात करें तो सबसे प्राचीन मंदिर जो तोशाम का विष्णु मंदिर है उसको माना जाता है। तो राइट ऑप्शन सी रहेगा दोस्तों हमारा, भिवानी भी यहाँ सही रहेगा, तोशाम भी हमारा सही रहेगा। तो राइट ऑप्शन सी विष्णु मंदिर को हरियाणा के हिंदुओं में सबसे प्राचीन मंदिर जो है वो माना जाता है। आज का दोस्तों लास्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सी नदी हरियाणा की है? हरियाणा की नदी दोस्तों इसमें बतानी है कौन सी नदी जो है वो हरियाणा की है। तो इसका दोस्तों राइट ऑप्शन जो रहेगा वो रहेगा सी, कसावती नदी जो है वो हरियाणा की नदी मानी जाती है। तो राइट ऑप्शन सी हो जाएगा। दो, दोस्तों ये थे हमारे कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन, ठीक है। और ले लेते हैं कल की वीडियो में से एक सेल्फ टेस्ट। कल की वीडियो नहीं देखी तो बहुत अनटच क्वेश्चन उसमें डाले गए हैं, वो जरूर देख लें। हरियाणा के बौद्ध विहार व स्तूपों का उल्लेख किसने किया है? डचों ने, चीनी यात्रियों ने, पुर्तगालों ने, अफगानों ने। ये दोस्तों क्वेश्चन आपको जल्द से जल्द रिप्लाई करना है। निम्नलिखित में कौन सा प्रसिद्ध नगर एक व्यापारिक केंद्र रहा है? आज भी दोस्तों जिसका हमने जिक्र किया है, तो ये भी दोस्तों आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। घरौंडा, इसराना, ऐलनाबाद, भट्टू। नेक्स्ट क्वेश्चन, सतनामी संप्रदाय का संबंध किस नगर से है? सिर्फ सतनामी संप्रदाय की दोस्तों बात की गई है। कल इस क्वेश्चन की हमने डिटेल के साथ जो है डिस्कशन की थी इसी क्वेश्चन में, ये भी दोस्तों बताना है। नारनौल, जगाधरी, टोहाना, पेहोवा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिक्का है सही प्रकार के सिक्के किससे संबंधित है? सिक्के बताने दोस्तों, ठीक है, किससे संबंधित है? हरियाणा में सिक्के का प्रचलन दोस्तों इस इन्हीं के द्वारा जो है जोड़ा गया है। और लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, सोनीपत का जो खानपुर कला है वो क्यों प्रसिद्ध है? मजार है वहां पे, खनिज ज्यादा है, विश्वविद्यालय है, मुख्यालय है, क्यों प्रसिद्ध, उसका नाम क्यों लिया जाता है? तो ये क्वेश्चन दोस्तों आपको जल्द से जल्द कमेंट बॉक्स में रिप्लाई करना है। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक नमस्कार, जय हरियाणा, जय भारत।